नमस्कार दोस्तों, MARKANDEY TIPS में आप सभी का स्वागत है। तो दोस्तों आज का जो हमारा वीडियो है ना, क्या है कि आप बहुत ज़्यादा फ़ोटो या वीडियो गैलरी में रखते हैं तो मोबाइल का जो गैलरी रहता है, स्टोरेज रहता है, वो भर जाता है। तो उसको आप कैसे सही करेंगे, तो दोस्तों वीडियो में बने रहिए। इसके लिए आपको आ जाना गैलरी में। गैलरी में आपके पास जितना भी फ़ोटो है, वीडियो है, अगर आप गैलरी खाली करना चाहते हैं, स्टोरेज खाली करना चाहते हैं, तो यहाँ से आपको डिलीट कर दें। डिलीट करने के बाद भी आपका जब नहीं खाली होता तो इसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, जितना भी ऐप है ना, ऐप को प्रेस करके रखेंगे। देखिए जैसे प्रेस करके यहाँ पर आएगा इन्फो वाला जो ऑप्शन है, आप देख सकते हैं, इस पर आप टच करेंगे। जैसे आप इस पर टच करेंगे तो यहाँ पर स्टोरेज आप देख सकते हैं, इस पर टच करेंगे, जितना भी स्टोरेज आपको दिखाई दे रहा है यहाँ से आपको पूरा क्लियर स्टोरेज कर लेना है। जैसे आप क्लियर स्टोरेज कर लेंगे जितना भी ऐप है तो आपके सामने कुछ इस तरीके का पूरा का पूरा देखिए डाटा जीरो हो गया है। तो दोस्तों ऐसे एम बी एकदम खाली हो जाएगा दोस्तों। और ऐसे भी नहीं हो रहा है तो आपको क्या करना पड़ेगा, तो दोस्तों अगर इससे भी नहीं हो रहा है तो आपके पास जितना भी ऐप है ना, तो इसमें क्या होता है, एक होता है बैकअप सेटिंग होता है। तो जैसे मान लीजिए हम स्टोरेज पे आ चुके हैं, मतलब गैलरी वाले ऑप्शन पे, इस पे आप लोगों पे टच करेंगे, अकाउंट बनाए होंगे तो यहाँ पर देखिए बैकअप ऑफ है, तो इसको ऑफ ऑफ करके रखेंगे ना तो आपका गैलरी जो स्टोरेज है उतना जल्दी भरेगा नहीं, नहीं तो उस तरीके का स्टोरेज आपका फुल हो जाएगा। तो दोस्तों इसको ऐसे आप ऑफ कर लीजिए। जिस जितने भी ऐप में, जितने भी आपका जीमेल आईडी है, जितने में आपका मतलब ये दिखा रहा है, उतना में आप ये सेटिंग ज़रूर कर लीजिएगा दोस्तों। इससे क्या होता है कि मतलब ऑफ करके रखेंगे तो आपका स्टोरेज जल्दी भरेगा नहीं, नहीं तो आपका स्टोरेज जल्दी जल्दी फुल होता चला जाएगा। अभी भी आपका स्टोरेज अगर खाली नहीं हुआ है तो आपको एक और सेटिंग आप कर लीजिएगा, जो कि आपका पूरा का पूरा मोबाइल न्यू के जैसा हो जाएगा दोस्तों। वो सीधा सीधा सिंपल सिंपल है, आप मोबाइल को रीसेट कर दीजिए। आप सेटिंग पे आ जाइए, सेटिंग पे आए, रीसेट जो आपको सर्च कर लेना है। जैसे आप सर्च करेंगे यहाँ पर रीसेट वाला ऑप्शन आ जाएगा, इस पर आप टच करेंगे, डायरेक्टली आपको यहाँ पर रीसेट वाला ऑप्शन पे लेकर आएगा। इस पर टच करेंगे, यहाँ पर इरेज ऑल फैक्ट्री रीसेट आपको दिखाई दे रहा होगा। इसको आपको यहाँ से आपको पूरा रीसेट कर लेना, जो कि आपके मोबाइल में जितने भी ऐप रहेंगे सब जैसे आप न्यू मोबाइल खरीद के लाते हैं उसी तरीके का आपका मोबाइल हो जाएगा। आपको फिर जीमेल आईडी वगैरह डाल करके आपको लॉगिन करना पड़ेगा। अगर आप पासवर्ड भूल गए हैं तो पासवर्ड याद कर लें, नहीं तो आपको फास्ट पासवर्ड भी फॉरवर्ड करना पड़ेगा आप अपने मोबाइल नंबर से। तो दोस्तों फिर मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में।